हिमाचल प्रदेश में भी बादल फटने की घटाएं हुई हैं जिससे की नदियों का पानी सब कुछ तहस नहस करने को आमदा है हिमाचल में बारिश करे स्पोथ कुल्लू में फटा बादल बग अंडी में तबाई लहरों का कुछ रां हिमाचल में त्राहिबा आस्मानी तबाही पहाड पर हिराए बादलों की तहाड मुसीबत मुपहाड पुत्रग के शक्ति प्रदर्शन की यह वो तद्वीरें जिने देखकर अरकिजी का देल लगते हैं देलों लहरों ने ऐसा कहर बर पाया कि देखते ही देखते एक विशाल का इमारत इन लहरों में समानी त्राहिए यह मणी कर्ण की तस्वीरें जहां रोम के खड़े कर देने वाला यह विट्व रिकॉर्ड किया गया है देखिए कैसे मौसराधार बारिश के बाद आएस सैलाब ने इस इमारत को लिए यह मंडी के ही पड़ोह बाजार की तस्वीरें जहां व्यास नदी का पानी लोगों के घरों तक शिकंजा कसने लगा थे आलम यह हो चुका है कि डरे सह में लोग सुरक्षट छिकानों को तलाश रहे और प्रशासन की तरफ से लगातार लोगों को सावधान रहने की हिदायद दी जा रही संसनाती लहरें जिस रास्ते से होकर गुजरी वहां एक छटके में सब कुछ तबाह होगे खुलू से आई ये तस्वीरें इस बात की गवाही देती है कि जब खुद्रत को हुराम मचाती है तो सब कुछ अपने साथ में जाती है दावाद क्या जा रहा है कि इस सैलाब की जट में आकर कई लोग अपनी जान गवा चुके जब कि कई घर पूरी तरह से तबाह हो चुके मलाना के इस हाइट्रो प्रोजेक्ट को ही देख लीजी जिसे रिवर बेट के रास्ते पर बनाया गया लेकिन अब ये हाइट्रो प्रोजेक्ट कुद्रत की पावर के आगे सरेंडर कर चुका है खबर है कि पहले बादल भटा और फिर डैम के दिवारें जवाब दे गए जिसका असर ये हुआ कि पल भर में सब कुछ सेलाब की लहरों में समा गया बागी पुल से आई ये तस्वीरे भी देख लीजी जहां प्रकरते ने ऐसा प्रहार किया कि दरजनों गाडियां और घर अचानक आई बाल के मिनिट चड़ गया मनाली में ब्यास नदी ने रोदर रोप धारण का रखा है जिसका असर ये हुआ कि नैशनल हाईवे 3 पूरी तहें से तबाह हो गया है इतना ही नहीं हिमाचल के कई जिलों में भारी से बहुत भारी बारिश का अलर्ट की जारी किया गया है मौसम विभाग के मताबिक विलासपुर, चंबा, हमीरपुर, कांगडा, कुल्लू, मंडी, शिमला, सिर्माओर, सोलन और उना में तबाही वाली बारिश का लगातार अलर्ट जारी है यानि हिमाचल में आने वाले कुछ और घंटे भयानक तबाही की और इशारा कर रहे हैं यही वजह है कि लगातार लोगों से यही अपीर की जा रही है कि ना तो नदियों के पास जाने की कोशिश करें और ना ही जादा अपने खरों से निकले तो देखा आपने यह मंज़र यह काफी खतरनाक मंज़र जिसकी वजह से जगा जगा पर तबाही हम देख रहे हैं लेकिन ऐसे मौसम में साफधान रहने की बहुत जरूरत है पुलिटेन में फलाल इतना ही